नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मेरे पास एक मैसेज आया था, उसके बारे में मैंने सोचा कि आप लोगों को ही बताया जाए, क्योंकि ज़्यादातर लोग जो लोग इंटरनेट का इस्तेमाल कर रहे हैं वो जियो का सिम यूज़ कर रहे हैं। तो इस चीज़ का जो हैकर हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से फ़ायदा उठा रहे हैं। अभी मैं बताता हूँ मेरे पास किस तरीके का मैसेज आया, और फिर मैंने ये सोचा कि आप लोगों को ही बताया जाए, क्योंकि आप एक तरीके से हमारे परिवार का हिस्सा ही हैं, तो कहीं ये दुर्घटना आपके साथ ना हो, इसलिए मैं आप लोगों को ये बता देता हूँ कि देखिए दोस्तों, इस तरीके का एक मेरे पास मैसेज आया कि breaking news, Reliance Jio is giving 25 GB data for three month. क्योंकि सबको पता है कि हर पर्सन जो है वो लालची है डाटा का। तो इस तरीके का एक ऑफ़र मेरे पास एक मैसेज से, एक मोबाइल नंबर से आया, और उसके बाद जब मैंने ट्राई किया तो वो मिला नहीं, और जो लिंक मिला था दोस्तों, इस लिंक पे मैंने क्लिक किया तो एक वेब पेज ओपन हुआ। उसके बाद वहाँ पर कहा गया कि आप जो है एक इस फाइल को डाउनलोड करें। वो एक तरीके से जैसे कि ए पी के फाइल, जो डॉट ए पी के होती है दोस्तों, जो एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर जो इंस्टॉल होती है, जिसे आपने देखा होगा एक तरीके से जो प्ले स्टोर से हम फाइलें डाउनलोड करते हैं, तो प्ले स्टोर के अंदर तो वेरीफाई होती है, मगर ये फिर एक हमें थर्ड पार्टी पर ले जा रहा था, और उसके बाद आ, आगे पता नहीं क्या हो सकता था। ठीक है, आप समझ सकते हैं, क्योंकि ऐप ही होते हैं जो कि पूरे पूरे मोबाइल को कंट्रोल करते हैं, यहाँ तक कि इवन आपके व्हाट्सअप को भी हैक कर सकते हैं, टेलीग्राम को भी हैक कर सकते हैं। इसलिए आप इस तरीके के मैसेज से अवेयर रहें कि अगर आपके पास भी इस तरीके का कोई मैसेज आता है जिसमें कोई फ्री का ऑफ़र है, क्योंकि दोस्तों आपको भी पता होगा इस दुनिया में फ्री तो कुछ नहीं होता, कोई बिना मतलब के अपना बुखार ना दे किसी को, तो 25 जीबी डाटा कहाँ से मिलेगा। ठीक है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि अगर आपके पास भी इस तरीके का मैसेज आता है तो आप उसे इग्नोर करें, डिलीट कर दें अपने मोबाइल फ़ोन से, अदरवाइज़ आपके मोबाइल को जो है हार्म हो सकता है। ठीक है, तो अगर ये आपको सूचना दोस्तों बेहतर लगी हो, अच्छी लगी हो, तो आप ज़रूर इन्हें अपने जितने भी आपके दोस्त हों, यार हों, और जो भी आपके फ्रेंड सर्कल में हों, उन्हें ज़रूर शेयर करें, जिससे कि वो भी इस चीज़ से बच सकें। अदरवाइज़ मोबाइल का डाटा भी जा सकता है, मोबाइल करप्ट भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। इसलिए मैंने सोचा ये इस चैनल का माध्यम का यूज़ करके आप लोगों तक इस खबर को पहुंचाया जाए। धन्यवाद।